हेलो यह स्वागत आप सभीगा मेरी यूट्यूब चैनल स्कूल ट्विशन गुरीजी में अज हम बात करेंगे वक्शुट 11 की जो की 6 नॉवंबर के लिए जारी किये है यह क्लास 6 की साइंस सब्जेक्स इलेटी वक्शुट है यहां वच्छे अपने नाम लेखेंगे और यह लगलग पार्ट्स के बारे में और आज इसी को आगे बढ़ाते हुए हम पढ़ेंगे स्टेम के बारे में तो आगे देखते हैं स्टेम के बारे में क्या कहता है यह आपकी वक्शीट स्टेम is the part of the plant which usually grow above the ground it is generally green in color in most of the plants is grow vertically upward and pure branches, leaves, flowers and buds the points on the stem where leaves are born are known as nodes the portion of the stem between the nodes are called inter-nodes तो बच्छों, स्टेम क्या है? आईए देखते हैं यह कह रहा है कि यह जो लाइन है दर्ती से उपर यानि जमीन से उपर नीचे roots हो गई और यह जो लाइन है यह stem के लाती है यही bear करती है यही generally रखती है अपने साथ vertically अपड़ जाने के बाद leaves को flowers को और birds को बच्छों तो यह क्या काम करती है यह इन सब चीजों को अपने साथ रखती है अब leaves जहां पर है वहां पर कहलाती है यह notes और जो stem और leaves के बीच में stem और notes के बीच में जह जगना है उसे गहलाती है intern notes बच्छों तो यह कुछ-कुछ इस तरह का structure होता है ठीक है बच्छों तो यह लिखा भी हो आस बैसे में लुक एड़ प्लांट शोन इन पिक्चर गिवन बिलो और नोट इट्स पार्ट इस पार्ट इस प्लांट अट यह हो दें ट्राइट तो करना क्या बच्छो इसके पार्ट्स आपको देखने हैं और एक कोशिश करने हैं कि अगर आपके गर पर कोई पोधा हो तो उसे आप identify करें कि उसमें इस तरह के पार्ट्स कहां पे हैं या stem कहां पे वच्छो चलिए आगे देखते हैं क्या कहता है यह वाट ड़स टेंप डू तो इस टेंप करती क्या है पहली चीज़ा है supports a plant to stand upright support करती है plant को सीधा रहने में अगला है holds leaves flower fruits and bud flowers में इस अपने अंदर या एक तरह से support करती है या hold करती है यह कह सकते हैं वच्छो तीसरा है transport water and minerals from the roots to other parts of the plant तो यह का करता है यह काम करता है transportation का water and minerals का roots से other parts में ठीक है वच्छो plant में अगला है transport food from leaves to different parts of the plant यह transportation करती है food का भी leaves से different parts of plant में वच्छो अगला है in some plant system makes food from plant like a cactus तो कुछ plants ऐसे भी है जहां पर यह chlorophyll की सायता से plant के लिए food बनाने का काम भी करती है जैसे की cactus में वच्छो चली वच्छो आगे दिखते हैं रीटा टुके small plant with white flower she cut it from stem base and placed it in glass containing colored blue water she left it undisturbed for one day तो रीटा एक बच्छी है उसने क्या किया उसने एक white flower का plant लिया और उसे stem base से cut किया और एक glass में रख दिया जिसमें की blue color का water था और उसे एक दिन के लिए undisturbed छोड़ दिया तो क्या हुआ गए on the next day she observed color patches on the petals of white flower of the plant तो अखले दिन उसने क्या notice किया उसने notice किया कि patches है blue color के यानि कि जिस color के पानी उसने रख था उसी blue color के patches है white flower के plant पे तो अब क्या पूच रहा है बच्चो यह पूच रहा है think and answer why did it happens तो बच्चो एक चीज अभी आप समझ लीजिए हमने अभी उपर पड़ा था कि transport water minerals from roots to other parts of the plant तो यह क्या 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 आप से अब क्योंकि यहां पर इसने क्या किया roots को छोड़ करके यानि कि यह इससा चोड़ करके उपर का इससा रख लिया है यह इससा छोड़ दिया है काट दिया है लेकिन mechanism जो है वो transportation का वो चालू है इसमें तो क्योंकि यह blue color का water था तो इस वज़े से यह जो patches पड़ गए है इसमें आपके आपके प्लांट जो plant है white flower flower का plant है उसके फ्लावर में पच्छो तो यह लिखा भी वह देखिए अब stem conducts water from roots mineral dissolved in water move up in the stem along with water water and minerals goes to leaves another plant parts attached to stem through narrow tubes inside stem तो चो होता क्या है कि water minerals जो है water के साथ move करते है stem में water के through roots से और फिर जाते है leaves में और other parts जो attached होते है उसमें यह जाते कैसे है leaves stem में से क्योंकि उसमें narrow tubes होते हैं पत्ली-पत्ली tubes होती है tubes like structure होते हैं जिसके तो यह जाती है बच्छो चली बच्छो यह तो हाई आपकी worksheet और जड़ा कुश्छनां से देख लेते हैं पहला कुश्छन है fill in the blanks तो उसमें है conduction of water takes place through narrow tubes inside narrow tubes present इंसाइड इस्टेम ठीक है बच्छो अगला है इस्टेम कंड़क्ट्स water and minerals dissolved in तो बच्छो क्या है इस्टेम कंड़क्ट्स water and minerals dissolved in water ठीक है बच्छो चली अगला देखते है अगला है question number B appearance of color patches on petal of white flower was due to conduction of colored water from glass by tubes present in stem तो यह conduction की वज़े से हुआ था बच्छो तो conduction की वज़े से हुआ था येस फिर है राइट टू functions of stem तो दो functions इस टेम के क्या है पहला है वाटर और मिंदल को dissolve form में plants के अलगलग parts में पहुचाना और दूसरा क्या है कुछ cases में क्या कर सकता है बच्छो यह कुछ cases में क्या कर सकता है यह फूड manufacturing का काम भी कर सकता है फूड बेना सकता है plant के लिए like cactus ठीक है बच्छो तो बच्छो यह हो कि आपकी worksheet complete और वीडियो भी आशा करता है आपको वीडियो अच्छे लगी होगी अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करे शेर करें थैंक यू